नमस्कार दोस्तों, Xiaomi ने जो है अपने दौ मुबाइल लॉंच कर दिया है, जो की Xiaomi का Redmi 5 and Redmi 5me Plus जो की कल ही लॉंच हुए है चैना में, तो आज हम इस वीडियो में जानेंगे की क्या खास बाते इस Redmi 5 and Redmi 5 me Plus में हम जानेंगे इस फोन के स्पेसिपिकेशन और क्या प्राइज होगी इस फोन की जब यह फोन आएगा इंडिया में नमस्कार दोस्तों मेरा नामे नखुल आप देख रहे हैं वक्तर टेक चैनल को तो चलिए शुरू करते हैं नमस्कार दोस्तों हम बात कर रहें Redmi 5 & 5 Plus की यह फोन रिलीज होने से पहले इस फोन के काफी चर्चे थे क्योंकि यह फोन में काफी रूमर्स वहले थे कि इस फोन में नहीं होगा अडियो जाए इसकी जो स्क्रीन है वो होगी पूरी बेजल लेस इस फोन में आपको मिलेगा ड पूमर्स कितने सच हैं तो दोस्तों शुरुवात करती इसके डिस्प्ले के साथ आपको जो यह Redmi 5 में मिलता है 5.7 इंच का HD डिस्प्ले और जिसका आइसपेक्ट रेशो है 18-9 और जिसका रिजॉल्वेशन है 70 पिक्सल इंटू 1440 पिक्सल का और Redmi 5 में प्लस में आपको मिलत जी हाँ दोस्तों इनका जो एसपेक्ट रेशो है वो काफी बड़ा है 18-9 मतलब की बहुत हद तक यह फोन जो है वो बेजल लेस होगा यह शामी का सबसे फॉर्स्ट वाला फोन है जिसका एसपेक्ट रेशो इतना बड़ा है अब बात करते हैं इन दोन फोन में काफी अच्छे प्रोसे सर लगे बात करते हैं रेडमी 5 की तो इसससर आता है वो आता है Qualcomm की दरब से जो कि है snapdragon का 430 वाला Optoク perd processor जो कि work करता है 1.8 ghpe और जिसका GPU हैं Antrino का 506 और बात करते हैं प्लस की तो 5 प्लस में भी आता है Qualcomm की दर्व से प्रोसेसर जो कि है Snapdragon का Trusted 625 वाला और जो कि वर्ड करता है टू गीगाहर्ट पे जो कि है Octa-Quart प्रोसेसर और जिसका GPO भी है Andrino का 506 सो हम बात करते एकामरी की तो आपको जो है इन दोनों फोन में जो है काफी अद्तक सेम कैमेरा मिलते है मतलब कि आपको 5 and 5 प्लस में मिलता है बैकसाइट पे 12 मेगापिक्सल का कैमेरा जिसके नीचे लगा होगा लिमिटेड कैमेरा मिलेगे अब बात करते हैं इसकी बैटरी की तो आपको 5 में मिलता है 3300 एमेच की बैटरी और जो कि 5 प्लस में मिलती है आपको 4000 एमेच की बैटरी मतलब की इस फोन की जो बैटरी है वो लगबग चलेगी एक से देड़ दिन तक अब बात करते है वेरियंट की तो रेडमी 5 में आता है आपको 2 वेरियंट मतलब की 2GB की राम 16GB का स्टोरेज 3GB की राम 32GB का स्टोरेज और जो कि एकस्पांड कर सकते हैं 128GB की तक और अब बात करते हैं 5 प्लस की तो 5 प्लस में आपको मिलता है 3GB की राम 32GB का स्टोरेज 6GB की र दोस्त वह सबसे इंप्टान वाली बात जो कि इस फोन में आपको मिलता है हीप्रिट इस फोन में आपको इतो雞ुच कर सकते हैं है का फिर एक सेीम कार्ड एक लोगी तो इस फोन है पको फॉन साइब प्रोल स्क्रिन मेलते हैं मतलब कि बेजल स्क्रिन 18 इश्टो 9 रेश्वाल फुल स्क्रीन और बैक साइड की बात करते है तो इस फोन में आपको मिलता है बैक साइड पर कैमेरा जिसके नीचे लगा है फिंगर प्रेंट सेंसर जो कि टिपिकल नोट फोर में था उसी तरह का बैक साइड पर लुक आपको मिलता है तो दोस्तों यह था और लुक 5 & 5 प्लस का तो आप बात करते हैं मेरी ओपेनियन की तो इतना कुछ खास चेंज नहीं इस फोन में बड़ बात करें इसकी प्राइजिंग की तो काफी कम प्राइज है जी अहां दोस्तों आपको जो है वो 5 के जो 2GB & 3GB के वारेंट है वो लगबक मिलते है साड़े साथ से साड़े ना रधी था थां कैवेरा है बैटरी भी जो है वो काफी बड़ी है तो मतलब यह फोन जो है वो प्राइज के मामले में काफी कम है के साथ में मतलब कि यह फोन 12 ऐमी चाईना के मार्केट to और यह फोन लगबग इंडिया में डिसेंबर एंड या जन्वरी तक आ जाएगा और अब बात करें शाओमी के स्ट्राइजी की तो शाओमी जो है वो लगबग पागली हो चुका है मतलब कि हर एक महने के बाद एक नया नया फोन लाता है जैसे कि उन्होंने लाया था एवन अभी रिसेंटली लांच किया था फाइवे मतलब शामी जो है वो पागल हो चुका है वो अपने साथी कॉम्पेटिशन कर रहा है बट अगर आप रुख सकते हैं एक मन तक तो जरूर रुखे क्योंकि इस फोन का जो प्राइज है वो मतलब काफी कम है और इतने अच् प्राइज में तो आपका दिल तो खुश होई जाएगा तो यह ता फिलाल रेड मी 5 & 5 प्लस के बारे में अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए और मेरा यूटूब चैनल है वेक्टर टेक को प्लीज इसे सब्सक कीजिए और आपका कोई भी सुझा हो तो प्लीज कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए